आप देख रहे हैं डिवे नीज मैं हूँ एम राजा एक दिवसे जलसे का रवीबार्ग उपास अमापन दर्मांगा आली नगर इस्तिक लिलपुर गाउं में रवीबार्ग की संध्या एक दिवसे जलसे के दोड़ान मौलाना मतबुर रख्मान सीता मढधी ने कहा सराप बीने वाले सक्स का मुख मरने के बाद वो आइक दालता है अब आएट डाल के हैं जलसे की तफ्वीर पर एक नजए इसका खाल नहीं रखाएगी अरख एक जलसे की संध्या जाती है लखित करें कि अया करें खुड़ु़ पर नद्यादित करें करें है। मदर्सा खरीमिया स्वत्र पुरान का ये जल्सा का जिसके लिए मुन्तजमी ने मदर्सा ले बासिन लगाने दिन पूर और अस्खाब खैड के कोशिशों से मुनादिर हो रहा है हम सब के लिए बाई से मसल्वत है अगर तुम शुकुरिया दे कनोगे तुम मैं तुम्हें जादे दूगा और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो याद रखो मेरा अजाब सब्सक्त है और हर दोर में ये मन्सूबा रहा है इसलाम मुखारिफ टाकत है इसलाम और मुसल्मानों को कुचलने के लिए भरपूर कोशिश करते रहें इसलाम मुखारिफ टाकत है इसलाम और मुसल्मानों को दबाने की भरपूर कोशिश करते रहें लेकि इसलाम की फिकरत में खुरत ने लचक दी है ये उतना ही पुदिगा जोगना की दबाई हो इसलाम का आफ़ताब गार इहरा से रमउदार हुआ नभी पार्थ हम्म्मन अर्सूल दीना में ला इलाह इल्लाह मुहम्मन रसूलाह की आवाजοι की अवाज लगाई सदा लगाई दुश्मनाल असलाम मुकारिफ हो गये ये आवाज एक अजनबी आवाज सुिह जा रही और पूरी तैयारी के साथ, पूरी खुवत के साथ, पूरे हास्डे के साथ, इस्लाम मुखारिब ताकत है, इस्लाम को दबाने की लिए मैदान आमन में आगे, आप जानते हैं, घजवा बद्र, इस नाम से एक घजवा मशूर है, एक तरफ मुठी भर मुसल्मान थे, जिसकी तादात 313 थी, और एक तरफ कुफारों मुश्रिकीन की तादात जो हजारों में थी, पूरी गुवत के साथ, पूरी जुरत के साथ, पूरे गुरूर के साथ इसलिए आए थे, के इन मुठी भर जमाद को खत्म कर दिया जाएगा, मुसल्मानों को इस सर्जमीन से मिटा दिया जाएगा, अल्लाह सुभाने मुटारा की मदद आई, और फिर ये के उनके पूरी ताकत थी, जंगी सामान भी थे, लेकिन हुआगा, अल्लाह सुभाने मुठी भर जमाद को कामियाब हुआगा, और वो जो नापा के रादे रखते थे, जो मुसल्मानों को कुचलना चाहते थे, जो मुसल्मानों को मिटाना चाहते थे, दीन इस्राम को निश्को नाभूद करना चाहते थे, उन में से सत्तर सर्दार मारे गए जहन्नम रसीद दिये और उनी बद्र के गुवा में डाल दिये भाईयो दुश्रों को और दोस्तों इस्लामी तारीख हमें ये बत्ताती है इस्लामी तारीख हमें ये बत्ताती है हर जमाने में अल्लाह सुभाना हुआ ने इस्लाम की मुसल्मानों की रहना आई फर्माई ये इस्लाम जिन्दा रहने के लिए आया है मुसल्मान एक जिन्दा कोम है ये निस्तों नाबूद होने के लिए नहीं आया है याद रखिए और खूब घंसे याद रखिए जिस दिन इस रूए जमें पर अल्लाह सुभाना हुआ तारा का नाम लेने वाना कोई नहीं रहेगा उस दिन अल्लाह सुभाना हुआ तारा कारिनात के इस निजाम को खत्म फर्मादा कियामत वाते हो जाएगी अगर ये दुनिया बाती है और ये दुनिया के निजाम बाती है तो सिर्फ और सिर्फ एमान वालों की वज़े से है सेऍद और सेफ मुस्लमानों की वजय से है अल्ह के लबी हुम्म रशाल सुल्लाह अलिह सेख हरुत तफिर स हर माते है इना दुन्या खुरिगत लekûm एनकम खुरिगत लिलाँवरा ये दुन्या कम आपहर लिए बनाये हैं और तम आपहरत लिए बनाये हैं भाईयों भुष्रों और दोस्तों हमारे इस मुल्क वे और यह ऐसा मुल्क है कि इस मुल्क की तामेर में हमारा फूर शामिना यह वो मुल्क है कि इस मुल्क पर हमारे अकाविरीन ने एक साल नहीं, दो साल नहीं, पाच साल और दस साल नहीं, बर्गे आग सो साल तक हुकुम्टी, इस मुल्क की मिट्टी में हमारा पून शाम है, और फिर बद खिसमती से गयों का कब्दा हो गिया, बद खिसमती से गयों का कब्दा हो गिया, अंग्रेजों का कब्दा हो गिया, अंग्रेजों ने इस आजाज मुल्क पर कब्दा करने के बाद, अपनी क्यादत को चंकाने के लिए, और अपनी हुकुमत का सिक्ता जमाने के लिए, इस आजाज मुल्क के जर्रे जर्रे को पामा बना कर रख रखा यहां के अलमा को यहां के ओमरा को यहां के शहजादों को और यहां के वली आहद को यहां के राजा और महराजाओं को यहां की ओरतों को सर बाजार जलील और रुस्वा किया गर्जिकी वो तमाम काम किया जिससे जमीन ठर्वा गई और आसमान भी शर्मा किय ऐसे पुराशों माहौन में ऐसे खतरनाग माहौन में जब किसी की हिम्ट नहीं हो रही थी कि वो अंग्रेज के खिराफ आवाज उठा सकी किसी के अंदर इतनी ताकत नहीं थी किसी के अंदर इतनी पुवत नहीं थी ऐसे वक्त में जिस शफ्रें सबसे पहले अंग्रेजों के खिराफ अवाज उठाई वो मुसल्मानों के सरदार और उल्मा के सरखेड हजरत मौलाना शाह अबदुलाजीज मुहद्दिश देहरवी रहमतुल्ह आले जिन्हों ने फुर कर अंग्रेजों के सिराफ बगावती और आपने फत्वा दिया इस मुल्ग पर अंग्रेजों का पबजा वासबाना है उन्हें यहां हुकूबत करने और यहां के लोगों पर जुल्म और सितम धाने का कोई हग नहीं आपने अईलान फरमाया और बाजार का तहरीरी तोर पर अईलान फरमाया हेंदुस्तान जाल अलहरव है और मुसल्मानों पर फर्ज हो गिया है कि इस अजनभी ताकत के खिराफ जहाद है हल्द मुलारा शाहतुलादी मुहत्टिस के हर्भी रहमतुल्ह आलह है अंदुस्तान के पहले सुबूत है जिन होने बाजाब्ता तहरीरी तोर पर अंग्रेजों के सिराफ बगावब किया आपकी फत्वों की वज़े से मुसल्मानों के अंदर बिरादिरान ने वतन के अंदर एक बेदानी आई लोगों का होस्रा बढ़ा लोगों के अंदर हिम्मत आई और पूरी बेदानी के साथ लोग मैदान आमल में आपकी यही बस नहीं किया बलके आपने बाजाता मुजाहिदी की लश्कर को तयार किया मिने भाईयों बुज़ों को और दोस्तों सत्रह सो सतावन में सिराफ बगान ने अंग्रेजों से मुकावरा किया आपकी अपने तारीफ मालुम होनी चाहिए मुस्लिम नाजवानों इस तारीफ को याद रखो और बुजदिल होनी की जरूरत नहीं है सत्रह सो चौशज में सुजावु तौला में मुकावरा किया है और सत्रह सो निन्नानों में टेपु सुल्तान शहीद ने अंग्रेजों से मुकावरा करते हुए मादरे वतन की आजादी की खाति इस मुर्गी की खाति शहीद हो गया आपको मालूम है जब आप गिर पर हैं जमीन पर आपकी लाश रखी हुए है अंग्रेज खौश का आपसर वो आगे बढ़ता है डर के मारे आपकी चेहरे पर जो रोप था जो दबदबा था जो हैवत थी वो देखता है जो उसके अंगर इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो आ करने की हिम्मत करता फिर पीशे भागता उसे यतिन नहीं आ रहा था कि ये शेर हिंडोस्तान मर चुका उसे डर और खौफ था कहने अशाना हो कि ये तलवार लेकर मैदाने अमल में उठ जाए और तलवार चलाना सुरू करते है कई बार इस तरह की हरकत करने के बाद जब उ यकीन हो जाता है कि वातई में ये मर चुता तब उसके नाश के पास अंग्रेज पोस्ताज का जन्रल हौस एक अफसर एलान करता है कि आज से हिंडोस्तान हमारा है मेरे भारिव दूस्तों उससे पहले किसी हिंदुस्तानी की मौट पर किसी एंग्रेज अफसर ने इस तरह का कोई तफिर दे कि अग्रेजों की मिटिंग होती हैं इस हिंदुस्तान में हमारी हुकुवत कैसे मुश्टाप मारा सकती है हम यहां कैसे हुकूमत कर सकते हैं आफस में ये बात तै होती है मस्रे में ये तै होता है कि जब तक इस मुल्ग में उल्मा है इस मुल्ग में मदारिश है जब तक इस मुल्ग में मुसल्मान है हम यहां चैन से हुकूमत नहीं कर सकते हैं इसलिए जिए जिरूर्त इस बात की है कि यहां के मदर्सों को खत्ल किया जाए यहां के علुमाओं को खत्म किया जाए और पुराण अबंकदस जो आzhवाने कितार है इसको खत्म किया जाए इस मनसूवे के तहद इस पलानिंग के तहद हैं अब एक और आज़ा इसी दोर शुरू हो गई यहां के मुसल्मानों पर मुर्खें लिखते हैं पुरान पांग के कई लास मुस्के हो अंग्रेजों ने जमा करके दर्या में प्षेटे कि पुरान मिट जाएगा और नमालू कितने ही हुफाद किराम को गोलियों का निशान अपना है और अंग्रेज मुअर्यव दाप्टर टामसल लिखता है अपनी याद दास्त में चौदह हलार ओल्मा को फासी पर लटकाए लिए जिल्ली के चांदरी चौप से लेकर पिशावर तक कोई दरफटाए साही तको जिस बर उल्मा की गर्द न आलता है यह अंखलेज मुर्य खुलता है यह अंगलेज मुर्य पिस्मिल्हि हुप एस भार्भी मुद्वार्पी न connected to our most जिस जड़ो जहाद और परशानी आप पुशिशों के साथ गाउं गाउं में भूम रहे थे और हर एक आगनी से मिल मिल के कह रहे थे कि मजरसा हनीमिया में एक प्टे की दस्तार बंदी हो दी आप लोग जरूर आईये जरूर आईये मैं तो ये कहता हूँ कि उनकी ये मेहनत अल्लाह ने कबूल फर्मा ली और इलाका के आदमी आगए में इतने उमीद नहीं थी ये मजरसा हनीमिया में इतना जबर दस्तार लोग का इज़्दिहाब होगा और जलसा इतना वरा कावियाब होगा ये इन दोनों हदरात और गाओं के तमाल मुंतजबीन वर नोजबाद और मामनें की इख्यास की वज़ा है ये आपका ये जलसा में जहां तक देख रहा हो खचा खचा अनमी बरे हुए है इसलिए जरा सा आज का नोजबाद आज का हमारा मुस्माद हमारे माड़रे के जिम्दाद हो राव occupied बिर्हर लिये है आटना के ढिलाए हम एक ऑफ़ूक्त के परणक हुए है जिसकी जाए है मिए बाशा बिगएता जाए रहा है और बिगएता जाए रहा है और इस ओक कर पहुचे रहा है कि हमें अपने बाथ अची लगती ही नहीं है यह गाहित परावन हजीन के installment के परविराम में कि अलाह के कRear को बच्चा ने हिंच उया है ये बच्ता है अपनी सीरे में तीस बाथे कोई परावन के लोगार में देना चाहिए और अवाझ में बॉराना चाहिए जिस मां के पेस से लागाना हुआ और जिस लागी परवईश और मसुलों उसके भाव ने की और कामी मदारक भाव है मुस्तार जिहों ने जी तर्बिया देकर अल्लाँ ने तीस तारे पुरान को उसके सीरे में महुश किया जिकरे खुदा ये पाक से पहले महफिल का आगाज करे महफिल का आगाज करे जिक्र खुदाए पाक से पहले मह्यफिल का आओज करे जिक्र खुदाए पाक से पहले में फिल का आगाज करे में फिल का आगाज करे नाक नबी की पढ़ते पढ़ते रूह मेरी परवाज करे रूह मेरी परवाज करे राश नभी की सुनते सुनते रूख मेरी परवाज करे रूख मेरी परवाज करे बनते थे और बनते हैं इंसान मदारिस में बनते थे और बनते हैं इंसान मदारिस में प्यार रडी के रहते हैं मेहमान मदारिस में मेहमान मदारिस में और ये दनते हैं जी इसान मदारिस में कारा पानी जिसने घूमा ये तु जरा बतलाओ कारा पानी जिसने घूमा ये तु जरा बतलाओ आजादी का फत्वा जारी किसने किया बतलाओ जंग आजादी का उठा तूफान मदारिस में जंग आजादी का उठा तूफान मदारिस में प्यारे दभी के रहते हैं मेहमान मदारिस में मेहमान मदारिस में कौन बनेगा इन्शाओन कोई बनेगा फिर की पूछ सुल्चान मदारिस में प्यारे दभी के रहते हैं मेहमान मदारिस में मेहमान मदारिस में ताइम का दी गए है उसका ख्यार अगर इसका ख्याल नहीं रखा गिया जाही सी बात है जो बात में हो और भाय करा मान मदारिस में हम कुछ सुने में दिक्त होने तो जैसा के बताया गिया है कि माना अपिल वहाफ साथ हैं पूरी इक कड्रे तब एतना साथ है और पूर बायान के अगर अपस होना चाहते हैं को में माना से कंदारिस का मुछ का ख्याइब है और अपने के अगदर बायान से इस्तिफादा के मौईने के ख्यां ये इफलास लिए तो च्छता की मसीड शीफ एक ताल बें शीफ लिए शीफ लिए शीफ बन शीफ लिए के मैनत इफलास लिए आज जाम अधर इसका आग़ जा आए जितने भी एनारे हैं ये सब डालों बबंद की औरात की बबंद हैं इने भाज़ें पाइद काह आला हाफ़ पुर्ण है हाफ़ पुर्ण है ये नभी ए मुख्तरम के लाडले में हुमान है मरतबा इनका है आला हाफ़ पुर्ण है आना मुश्किल है पुर्ण की आयत सुन सुन कर अब दिल का लगाना मुश्किल है इसको माबापों की खिद्मत से बेटे महरूम रहा करते है यहा इसमत को पहुत ही दूर हुई पानी पी प्याना मुश्किल है इसको पानी पी प्याना मुश्किल है इसको इसको हमारे पूरे मुश्किल है कसंदी हम तुने नायों के हासु हो गई यहांसु है निरामत के विगाते है वो इक जहन्द राए अलाय की रहमत ऐसके तर तर आशका है जो अलाय के तरता है इसको कि अपनी खुम्रातों पर दर दर शोषित है रहर पड़ती है तो आसको उप्यह्ण हो ही इसकोने इसकों के तुन विक प्याएं तो नहीं है जो जो जिन्दगी दीते हो वो कि जिन्दगी है क्या है क्या जिन्दगी है तो कहते हैं मौला ना सुनिये है हमाते हैं हज़ाद जो गुजरी यार में जिन्दगी है वही जिन्दगी बस मेरी जिन्दगी है जो आप जिन्दगी है मेरे को बतने को जिन्दगी है जो गुजरी यार में जिन्दगी है जो जिन्दगी है वो जिना नहीं बलके श्रमिल्दगी है उस में एक अग्मी दोस्टी कमणी को बैठा लोगा अपनी कमणी में ती दोस्टी कमणी थी लेकिन आगर का साथी के भीर में वो भी दुसरी कप्रन थी दुसरी कप्री का हमार कही था हम भूठ भी था हम भी हुद गज जाते हैं आगलोग हम भूठते हैं अब बूसरी कप्री दुरूश भी पढ़ती है आपो पहुचा जेती एक ही मतब़ा आसमान पर जी आसमान पर जी अपरों के दुरुष शरीम में अलाहुआ सल्ले अला मुहम्मा लेकि उन्गों के दुरुष शरीम में दूर दूर तल मुहम्मद का पता नहीं मुहम्मद का कहीं पता नहीं है। नूरु अला तो आए अए ठकि दूरुष शरीम में कहीं पता नहीं है। हमारे हैं तेरा दुरूद नहीं पहुचा है हमारा नाम तो मुहम्मद है ना इसलिए अपने लोगा दुरूद शरीफ सबसे बढ़िया दुरूद शरीफ यही है अल्लाहुमा सल्य अला मुहम्मद वाला आल मुहम्मद कमा सल्यता अला इबराहीमा वाणान इबराहीमा इनका हमीद मजीद दो दोस्वी कमपनी का भी बैठा हुआ था नौना के सब्सक्राइब के साथ चला लिया था लेकि उसमें भी एक सवाल जूड़ लिया का हजराद, हजराद, हजराद अबराद की में तो सब्सक्राद के मुहब्बत में घुलते रहते हैं अल्ला का जिकर भी बहुत करते हैं सब कुछ करते हैं लेकि हजराद ये बता दिये के मेरे दिल में अल्ला की मुहब्बत क्यों नहीं आती है मेरे दिल में रसुल नल्ह का इश्क को नहीं आता है मेरे दिल में जनाब मुहम्मद रसुल नल्ह की तरफ को नहीं आती है आफरस्षटक कहा ओ तेरे दिन में हाँ बताओं हाँ अबता दीजिए अमल करोगे अमल करोगे नजी कहा अमल करेंगे आफесь जो यो बात इसे हो उसको छोड दोगे न, ता कहा हाँ छोड देंगे का सुनो तुम्हारे दिल में मेरे नबी क्यों नहीं आते हैं अल्ला की महबत क्यों नहीं आती है अरुम इस शायरी में कहा क्या कहा तेरे दिल को मसरकल बना ए वो कैसे तेरे दिल में तो शुरिय की गंड़गी है तेरे दिल को मसरकल बना ए वो कैसे तेरे दिल में तो शुरिय की गंड़गी है मेरे बुजरगों मेरे दोस्तों मेरे प्यारे भाईों इस लिए अपनी इसला के लिए यहां पे बैठो इन्हें की मज़ा ले लिया और चले गए मज़ा ले लिया और चले गए तक्रिर काम्याम हो गई और जलसा काम्याम हो गया जलसा कराने बाला भी सो गया असारा वाल्टियन सो गया असारा रिजाकार सो गया भुरा बोर्ची सनाटा हो गया और उपर जब सुरत आया पस्तों आख उब तो ठाक अब वह आखा का फजर की नमाज परो मुसलमान को नमाज छोड़ता ही नहीं है हमने आपके पास सबसे पहले है दिस शरिक पड़ी है जनाब मुहम्बत रसूल ला की मजलिस लगी हुई थी आपनों की मजलिस लगी हुई है आपने जनाब मुहम्बत रसूल ला ने फर्माया मुझको दुनिया की चीज़ों में से तीन चीज़ से बहुत ज़ादा है नमबर एक अता लगाना नमबर मुहम्बत रसूल ला ने फर्माया आका स्थालाओं को सौब से जादा दुनिया की चीदों में फुश्बू से बेंदिया मुख़़़ थी एक, नंबर दो अन्यसा, हाँ अवरत से उजे उखो बहुँ जादा मुख़़़़ थी, अवरत से बहुँ जादा मुख़़़़ अगर इतने पटेका है। बूरुण लियुकर भूंट टी सिसकार अब लाधिवर, डौकर पंड लाधियर cómo से आए ये सब्सम गुरूनाइट। ये और हमेकर से अए कर ठाकथ्ता ने कुछ अफे प्रोसुन्म ओझार्श somehow in करना, गल्वार ने करना. आन फोल से मताया है कि अभके करना, आजी किक्राइम काया है ağa architecture, आजी पावन्दी से आजी को हा को चाब जूघ करतो प्रइसे किरा धन्यम, छाना भर लाइग मुल जिए कivatल बर्कतु बर्कतु राग?", जड़े जिल्ले, ठाल मेर गते कि myths किर्णा लाइगा सूल थे आना हूं अ कैसा हूं तलत में विकुल्ट भ्या रंभ लेता लाइगा लिक 25 छू्य लściąONG करका नाना अाने पर अच्ति condemnation जाइंद एा जाइंद जहां और हिल जहीं दो बजोचेगा जहां जाता है हिल तरही को बारी देखे चेगारी देखे खुर्पी देखे जी बैल को नहां कर भैस को हां को हां और वुलाना को जहां देखे रहा विल्फुल राइट और विल्फुल टाइट यह क्या करता है मेरे विश्र को मेरे दोस्तों मेरे पचार ही देखे